बंगाल से मम्ता बिरेर जी की जो पुलिस है और वहां के लोग मालदा और मुर्सिदाबाद से आकर हमारे लोगों को भगा रहे हैं और हिंदूओं का गाओं का गाओं खाली हो रहा है यदि मेरी एक बात गलत है तो मैं इस्तिफा देने को तैयार हूँ सारे बंगाल से मुर्सिदाबाद और मालदा से सारे लोगों ने आकर हिंदूओं के उपर चुम किया मुसल्मानों की अबादी दिन प्रति दिन बढ़ रही है और वहां भारत सरकार को अस्तरचेव करना चाहिए सर सम्विधान खत्रे में हम यहां हसने की बात करते हैं दलितों की बात करते हैं पिछणों की बात करते हैं आदिवासी को बचाने की बात करते हैं और सारे सरकारों की नीतियां, चाहे केंदर सरकार हो, चाहे राजी सरकारों कहीं किसी की भी सरकार हो, उसका एक मात्र लक्ष यही है कि समाज के अंतिम यक्ति तक पहुँचना है, मैं जिस राजी से आता हूँ, अध्यक्ष मोदे, संथालपृणा एरिया से, जब संथालपृ और ना बिहार से अलग हुआ जारखंड तो 2000 में आदिवासियों का पॉपुलेशन हमारे यहां संथाल पढ़ना में 36% था और आज आदिवासियों का पॉपुलेशन 26% था 10% आदिवासि कहां गायब हो गए कहां खो गए इसके बारे में कभी भी यह सदन चिंता की बात नहीं करता है वो बोट बैंक की पॉलिटिक्स करता है और जो हमारे यहां सरकार है जारखन मुक्ति मोर्चा कॉंग्रेस वो इसके उपर जो है कोई भी एक्शन नहीं लिया जा रहा है आज क्या हो रहा है बंगला देश का घुसपैट हमारे यहां लगातार बढ़ रहा है जो आदिवासी महिलाएं उनके साथ बंगला देशी घुसपैट ही है शादी कर रहे हिंदू और मुसल्मान का सबाल नहीं है हमारे यहां जो लोग सभा का चुनाव लड़ती है महिला आदिवासी कोटे से लड़ती है उनके पती मुसल्मान है जिला परशट की जो अदिवासी मुखिया जो आदिवासी होते हैं और ये टोटल जो है आप समझें हमारे यहां 100 आदिवासी मुखिया है जो आदिवासी के नाम पर है और उसके पती जो है सभी के सभी मुसल्मान है हमारे यहाँ वी विधान सभा का चुनावा अध्यक्ष मोदे 123 परसेंट तक यहाँ सभी लोग चुनाव लड़कर आये हैं प्रतेक पात साल में 15 से 17 परसेंट पॉपुलेशन बढ़ता है या वोटर बढ़ता है हमारे यहाँ 123 परसेंट जये मैं जिस लोग सभा से आया उसकी एक विधान सभा मधुपूर में लगवग लगवग 267 बुथों पर 117 परसेंट मुसलमानों की आवादी बढ़ गई और पूरे आप समझे कि टोटल जो है जारखंड में कम सकम 25 विधान सभा ऐसी है जहां 123 परसेंट 110 परसेंट आवादी बढ़ी है ये एक बड़ा चिंता का विसे है दूसरा सर हमारे यहाँ भी पाकुर जिले में तारा नगर इलामी और डंगा पाड़ा में दंगा हो गया दंगा क्यों हो गया कि बंगाल से ममता बिरेर जी की जो पुलिस है और वहाँ के लोग मालदा और मुर्सीदाबाद से आकर हमारे लोगों को भगा रहे हैं और हिंदूओं का गाउं का गाउं खाली हो रहा है ये बड़ा ही सिरियस मिस है और मैं और रेकॉर्ड का रहा हूँ यदि मेरी एक बात गलत है तो मैं इस्तीफा देने को तैयार हूँ सारे बंगाल से मुर्सीदाबाद और मालदा से सारे लोगों ने आकर हिंदूओं के उपर चूप किया और जारकंड की पुलिस कोई काम नहीं कर पा रही है मेरा आपके माध्यम से स्पीकर महोदे आगरा है कि पूरा मालदा मुर्सीदाबाद अरररिया किसानिनांज गठियार और हमारी असाबलेंज और यह जारकंड हाइपोट का अभी 22 जुलाई का ओडर है जो यह करा है कि मुसल्मानों की अबादी दिन प्रति दिन बढ़ रही है और वहां भारत सरकार को अस्तर चेफ करना चाहिए यह जीतना किसानि गांज रर्या कटियार मालदा मुर्सीदाबाद और पूरा संतार्पना है इसको यूनियन टेरेक्टरी बनाइए ने तो हिंदू खाली हो जाएंगे एनासी लागू करिये और इसके पहले यदि कुछ नहीं होता है तो सबसे पहले हाउस की एक कमीटी बेजिए और पूरे सभी उसके क्रिलमु कॉंग्रेस के मैक्सिममें इसको पर रखिए कि वो कमीटी जाए और दूसरा जो ये जो ये लाग कमिशन की रिपोर्ट है 235 में 2010 की उसको लागू करिये कि धर्मांकरण और साधी के लिए पर्मिशन जरूरी है आपने मुझे मुझे मौका दिया इनी सब्दों के साथ जैन जैवारत